तो हेलो फ्रेंड्स, फिर से रिपेयरिंग ट्यूटोरियल वीडियो लेके चला आया हूँ। तो आज की वीडियो में फैन रिपेयरिंग ट्यूटोरियल वीडियो होने वाले हैं। तो ये ES.ELECTRONICS में आपका फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो होने वाली है वो इस Table Fan को Repair करना होगा। तो आज की वीडियो में इस Table Fan का जो दिक्कत है, देखिए इसको मैंने डायरेक्ट 220 वोल्ट पे दे रहा हूँ और स्विच हमारा प्रॉपरली तरीके से ऑन है और सीरीज में इसको मैं चला रहा हूँ। तो इसका जो स्विच है ना इधर, तो मैंने इसको ऑन कर रहा हूँ। ये देखिए, ये देखिए ऑन कर रहा हूँ, स्विच को चेंज कर रहा हूँ फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो इसके अंदर कुछ भी शो नहीं कर रहा, मतलब फैन तो चल नहीं, फैन तो भी चल नहीं रहा और इसके अंदर हम इनके कोई भी साउंड नहीं आ रहा। तो आज की वीडियो में देखेंगे इसको कैसे Repair करते हैं और क्या क्या दिक्कत है, किस तरीके से सॉल्व करते हैं। तो आइए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले जैक को खोल लेते हैं और सबसे पहले इस तरीके का जो दिक्कत आता है ना, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके जो नीचे वाला कवर है इसको खोलेंगे। तो मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो इस कवर को खोलने के लिए इधर एक स्क्रू पे इसको खोल देंगे। तो इस तरीके से मैं खोल देता हूँ। तो ये रहा हमारा पैनल, ये खुल चुका है हमारा पैनल। तो इसको साइड में कर देते हैं और ये रहा इसके अंदर पूरा सिस्टम है जो तो इस तरीके का। तो फिर इस तरीके का अगर दिक्कत आता है तो उसको कैसे चेक करेंगे, किधर से पहले स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले देखिए, सबसे पहले इस कवर को नहीं खोलना है हमें। सो नीचे वाला जो कवर है उसके अंदर जो हमारा स्विच बैठता है उसके सिस्टम पे आएंगे। तो इधर हमें क्या देखने को मिला है, देखिए इधर का एक वायर पूरा टूट चुका है, जो जल के टूट चुका है। और इधर, इधर देख सकते हैं जो स्विच है, स्विच के अंदर पूरा जल चुका है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, मैं जो वायर की बात कर रहा था, ये देख सकते हैं ये पूरा जल चुका है। और जो स्विच था ना, ये देखिए ये इधर से जल चुका है। फ्लैशिंग करके करने के बाद ये पूरा जल चुका है और इसके लिए हमारा जो कनेक्शन है पूरा ही बंद हो चुका है। तो इसको देखेंगे, इसको टच करके देखेंगे, अगर तो इसको टच करके देखेंगे अगर ये ठीक हो जाता है तो इसका स्विच जो है उसको चेंज कर देंगे और वायर को वैसे जैसे था वैसे लगा देंगे तो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो स्विच को सबसे पहले चेंज कर देते हैं, मतलब स्विच को आ, थोड़ा सा थोड़ा सा आ, सबसे पहले चेक कर लेंगे। वायर को इधर से छील लेता हूँ। तो वायर को मैंने छील लिया है और छीलने के बाद इसको डायरेक्ट 220 वोल्ट पे दे देंगे, पहले जैसे आ, दिया था। तो इसके अंदर इसी लाइन में इसको इनपुट कर देते, तो इनपुट कर दिया है और इस वायर को टच करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको टच करे और जो फैन है वो प्रॉपरली तरीके से ऑन हो चुका है और अभी प्रॉपरली तरीके से काम भी करेगा।
ये देखिए हमारा स्लो, हमारा थोड़ा सेकंड, এটা हमारा थर्ड, ए हाई, ए मीडियम, ए लो है। तो हमारा प्रॉपरली तरीके से कॉइल भी सही है और वायर वायर जो सही है पूरा ही सही है। सिंपल से एक कॉइल जो है सिंपल सा हमारा जो स्विच है वो अगर जल गया है, इसलिए जो एक कॉमन वायर है स्विच का मेन कॉमन वायर, इसके अंदर से एसी लाइन आ रहा है, तो इसके लिए हमारा स्विच जल चुका है और पूरा ही डेड हो चुका है। तो स्विच फिलहाल इसके इस टाइप का मेरे पास स्विच नहीं है, तो इसके अलावा तो इसके अंदर इस तरीके से स्विच को लगा देंगे तो हमारा सही हो जाएगा। तो इस तरीके से आप चेक करने के बाद आप सीलिंग इस तरीके फैन को चेक कर लेना, आपके घर में अगर खराब हो जाए तो कभी-कभी इस तरीके का दिक्कत आता है, जो स्विच है वो बहुत दिन पुराना हो जाता है और इसके अंदर वायर लूज हो जाता है, तब जब फैन चलता है तो इसके अंदर फ्लैशिंग होता है, तो कभी-कभी इस तरीके से जल जाता है। तो इस तरीके से आप चेक कर लेना एक बार, इस तरीके का प्रॉब्लम अगर आया तो इस तरीके से Repair कर सकते हैं, स्विच को चेंज कर देंगे तो हमारा जो फैन है वो प्रॉपरली तरीके से ऑन हो जाएगा, मतलब सही हो जाएगा। तो इस छोटा सा एक इन्फॉर्मेशन, तो छोटा सा एक वीडियो मैंने बनाया आपके लिए, इन्फॉर्मेशन वीडियो बनाया, तो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर देना, क्योंकि इस तरीके रिपेयरिंग ट्यूटोरियल वीडियो आपके लिए बनाता हूँ और नेक्स्ट वीडियो तभी तो आपके पास जाएगा जब सब्सक्राइब करेंगे। तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करके जाना और वीडियो को फुल देखने फ्रेंड्स, धन्यवाद।